पब्लिक टीवी आपकी आवाद उत्तप्रदेश के जनपद मुरदबाद में विकास प्लादीकरण नित नए आयाम इस्थापित कर रहा है इसी कड़ी में मुरदबाद विकास प्लादीकरण ने एक नए पहल करते हुए युवाओं के भविशे को समादने का वीड़ा उठाया है MDA ने लाइब्रेरी बना कर युवाओं को टिपिकल एक्जाम की तयारी करने का मौका दिया है जे सोच के साथ MDA के आफिस में लाइब्रेरी बनाए गई तो वो अब सफल होती नजर आ रही है बच्चे अपनी अच्छी तयारी कर पाते हैं सच वातावरन और शांत माहौल है MDA की लाइब्रेरी में एक्जाम्स की तयारी कर रहे बच्चों को देखकर आज विकास प्रादीकरन के सचेव राजीव पांडे भी खुश नजर आए उन्होंने आज लाइब्रेरी में पहुँच कर तयारी कर रहे बच्चों से उनके विचार जने और वहाँ की सहूलियोटों के विशे में जान करी ली लाइब्रेरी का रखनाखाव और तयारी कर रहे बच्चों के वीच पहुँच कर MDA सचेव भी खुश हुए इस दौरान पढ़ रहे बच्चों से जब बात की गई तो उन्होंने कहा कि मुरदबाद विकास प्रादीकरण की एक अच्छी पहल है और युवाम को अपने भविश्य को समवाबने के लिए मौका मिल रहा है बच्चों का कहना था कि यहां सभी अपडेटिट बुक्स अवेलेवल हैं और सभी प्रकार की एक्जाम्स की तैयारी बच्चे आसानी से कर सकते हैं तो वहीं मुरदबाद विकास प्रादीकरण के सच्छेव राजी पांडे ने बताया कि आफस में लाइब्रेरी का शुभारम मुरदबाद के कमिशनर अंजने कुमार और विकास प्रादीकरण के वाईस चेयर्मेंट के द्वारा किया गया था जिसे ये सोच कर बनाया गया था कि यहां पर बच्चे आकर अपने एक्जाम्स की तैयारी कर सके प्रादी करणा के अद्यक्ष और उपाद्यक्ष ने जो सपना देखा था वो अब पूरा होने लगा है उन्होंने कहा कि लाइब्रेरी युवाओं के भाईशे को उचाईयों तक ले जाने में काम आ रही है गात दिनों शुरू ही लाइब्रेरी में आजकल चहल कदमे भी खूब नजर आती है आजकल यहां पर बच्चे अपने एक्जाम्स की तैयारी करते हुए नजर आएंगे मुरादाबाद विकास प्रादकर्ण की एक बड़िया योजना है और उन्होंने जन हित के लिए और नए मुरादाबाद को विक्सित करने के लिए इस कारले में लाबरिरी का घठन किया है उन सब के लिए कारले प्शका खोला गया है लोग बड़ी अभीरूच और यह हैं और इससे हमको जनसायोह की प्राफट हो रहा है साथ ही साथ जो प्रोपर्टी है उसको बेचने उठाने और प्रिचार प्रसार में भी सेयोग में पब्लिक टीवी आपकी आवाव